इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Zindimi Tablet belongs to a group of medicines called antihistamines. इसका इस्तिमाल विभिन अलजी की स्थिती जैसे कि हे बुखार, conjunctivitis, कुछ तवचा की reaction जैसे कि एक्सिमा, हाइव और काटने तथा डंक मारने से हुई reaction के इलाज के लिए किया जाता है. यह भी आँखों से पानी बहने, नाक बहने, छीकने और खुजली से राहत देता है. Zindimi Tablet can be taken with or without food. आप इसे जिस लिए ले रही हैं, उसके आधार पर आपके लिए जरूरी डोज अलग हो सकती है. आमतोर पर यह दवा शाम में ली जाती है, लेकिन इसे लेने का तरीका जानने के लिए अपने डॉक्टर की सलाह माने. इस दवा की आवश्यक्ता आपको केवल उन दिनों हो सकती है, जब लक्षन दिखाई पड़ते हैं. लेकिन अगर आप लक्षनों को रोकने के लिए इसे ले रही हैं, तो आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए. अगर आप कोई खुराक छोड़ देते हैं, या सलाह दिये गए समय से पहले लेना बंद कर देते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं. यह दवा आम तोर पर काफी सुरक्षित है, सबसे आम साइड इफेक्ट्स में नीन दिया, चक्कराना, मूह सूखना, ठकान और सिर्दर्द शामिल हैं. आम तोर पर यह हलके होते हैं, और कुछ दिनों बाद दूर हो जाते हैं, क्योंकि आपका शरीर इसमें समायोजित हो जाता है, अगर कोई साइड इफेक्ट्स बना रहता है या परेशान करता है तो डॉक्टर से परामर्श करें. इसे लेने से पहले, अगर आपको किड़नी से समबंधित कोई समस्या या मिर्गी यानी की दौरे है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. आपकी खुराक को बदलने की जरूरत पर सकती है या यह दवा आपके लिए अनुकूल नहीं हो सकती है. कुछ अन्ने दवाएं इस दवा से प्रभावित हो सकती है. इसलिए हेल्थ के टीम को आपके द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में बताएं. अगर आप गरभवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो आपको इस दवा का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से भी बात करनी चाहिए. हालाकि यह नुक्सानकारी नहीं माना जाता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.